अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हमने उठा लिया अपनी स्केच बुक और आज हम कुछ ऐसा ड्रॉ करेंगे जो मुझे पर्सनली पसंद है, यानी कि Uzma Kanwal को पर्सनली बहुत अच्छा लगता है बनाना। तो उसके लिए हमने उठा ली है अपनी एक अदद पेंसिल और इस पेंसिल से हम ड्रॉ करेंगे जो मैं आज बनाना चाहती हूँ और वो है आई। तो आई ड्रॉ कर लेंगे हम एक प्लेन वाइट पेज पे या स्कॉलर शीट या स्केच फाइल का पेज, जो भी आपके पास अवेलेबल है या सूटेबल हो, और उसके ऊपर हम कलर्स अपने अप्लाई करने लगेंगे। ये हमारे पास पेंसिल कलर्स हैं गोल्ड फिश कंपनी के, जो कि बहुत एक अच्छी और हाई क्वालिटी कंपनी है। लेकिन क्योंकि मैं मिक्स मीडिया में ज़्यादा बिलीव करती हूँ तो मैं पहले इसकी बेस वाटर कलर से दूँगी। वाटर कलर बहुत ही आ, मुश्किल भी मीडियम है अप्लाई करने में, क्योंकि उसको हैंडल करना कहीं ना कहीं मुश्किल हो जाता है। लेकिन इससे टोन और इफ़ेक्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत रियलिस्टिक भी आता है, जिस तरह से आप बनाना चाहते हो अपने हिसाब से, अपने अकॉर्डिंगली। तो डिफरेंट कलर मिक्सिंग करके हम उनकी बेस दे देंगे जिस जिसकी जहाँ जहाँ ज़रूरत है। आई बॉल में येलो स्टोन, मिड लाइट स्टोन जो है वो येलो स्टोन है, तो मैंने वो ऑलरेडी दे दी है। और आईब्रो की बेस मैं लाइट ब्राउन में से दूंगी। और बेस कलर कंप्लीट हो जाने के बाद जो है हम इसको मज़ीद शेड आउट करेंगे जो उसके डिफरेंट पार्ट्स हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एक ग्रीन कलर का थोड़ा सा टोन ले रही हूँ, सी ग्रीन, ब्लू और मिड येलो मिला के थोड़ी सी सी ग्रीन लुक करूँगी। और इसकी जो आई बॉल है उसके जो आउटर पार्ट्स हैं उसको थोड़ा शेड दे के अंदर वाले कलर के साथ मर्ज करूँगी। उसकी भी एक स्पेसिफिक टेक्निक होती है कि आपको फिर वाटर में डिप करके थोड़ा कलर को लाइट करके देन उसको जो है मर्ज करना होता है, सो दैट आपके दोनों तीनों कलर्स अलग अलग नाप लगें। ठीक है, साथ ही साथ मैं इसमें पेस्टल कलर्स का शेड भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि एक मिक्स मीडिया वर्क है जिसमें मैंने ऑलमोस्ट हर तरह के मीडियम को टच किया है कलर्स के, चाहे फिर वो वाटर कलर है, पेंसिल है, एंड अब ऑयल पेस्टल्स की बारी है। उसके साथ साथ मैं पेंसिल कलर्स की जो पिंक टोन है उससे जो है इसके कॉर्नर्स को मर्ज करूँगी। जो इसके आई शेडो है जिसका शेड है पर्पल के साथ, जब वो आउटर कॉर्नर्स पर जाता है तो वो लाइट होकर उसको पिंक के साथ अगर हम मर्ज करेंगे तो वो एक अच्छा इफेक्ट देता है। ठीक है, अब जो आई का इनर पार्ट है वहाँ पे हम एक येलो स्किन सा शेड देंगे, सो दैट वो थोड़ा सा लाइट और शिमरी सी टच लगे। उसके अलावा मैं इसके ऊपर मज़ीद शिमर अप्लाई करने के लिए एक और कलर का रेफरेंस दूंगी। यहाँ पे तो अभी सिर्फ मैं इसकी थोड़ी सी बेस को इन्हेंस करने की कोशिश कर रही हूँ। मज़ीद जो है इसके जो शेड्स हैं उसको आउट साइड्स को स्किन का टोन में बना रही हूँ। जैसे ही आपको लगता है कि इसकी स्किन शेड ऑलमोस्ट डन हो चुका है, अब इसको थोड़े से शिमर, थोड़ा सा शाइन की ज़रूरत है, तो फिर आप उसका कलर जो है अप्लाई करेंगे। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि मैं आईब्रो को मज़ीद उसके जो बाल हैं उनको टेक्सचर देने के लिए पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा डार्क ब्राउन का शेड है, दो शेड्स मैं यूज़ कर रही हूँ ब्राउन के। पहले एक लाइट ब्राउन शेड मैंने इस पर अप्लाई किया, उसके बाद मैंने इसको मज़ीद डार्क ब्राउन से उसको प्रोमिनेंट किया। Then इसकी आई लैशेज़ के लिए मैंने वाटर कलर से पहले एक कोट कर दिया था, जैसे कि आप देख सकते हैं। फिर उसको एक बारीक ब्रश से मैंने उसकी जो लैशेज़ हैं उनको थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए, मस्कारा इफ़ेक्ट दिखाने के लिए जो है उसको लंबा लंबा कर रही हूँ आइज़ की लैशेज़ को बहुत, ताकि वो एक मेकअप वाली पक्की वाली लुक लगे। एंड then फिर मैं last but not the least मैं इसमें गोल्डन इफ़ेक्ट दूंगी शिमर शेड का। ये पोस्टर कलर्स अब यहाँ पे मैं अप्लाई करने लगी हूँ, जिसमें कहीं कहीं मैं पोस्टर का गोल्डन इफ़ेक्ट और कहीं कहीं मैं सिल्वर का जो है इफ़ेक्ट यूज़ करूँगी। पेंटल कंपनी है ये, जो कि एक अच्छी कंपनी है। और जैसे कि आप देख सकते हैं इसका कलर, इसका शेड, इसकी शिमर बड़ी ही मुझे सेटिस्फाइंग लगती है, बड़ी ही मुझे प्यारी लगती है। ठीक है, तो इसके जो जो पार्ट्स हैं जहाँ मुझे शिमर शेड चाहिए होता है, जैसे कि आई लिड होती है ऊपर बिल्कुल प्रोमिनेंट, उसको करने के लिए। खैर, तो ये ऑलमोस्ट हमारा काम डन हो चुका है। अब मैं अपनी कर रही हूँ साइन। होपफुली आप लोगों को मेरा काम पसंद आएगा। अभी इसकी फ़ाइनल लुक रहती है तो वो ज़रूर देखिए और बताएं कि आपको मेरा वर्क, मेरा काम, मेरा most favourite part of drawing जो मुझे अच्छा लगता है बनाना, आई कंप्लीट है। शिमर पोस्टर शेड्स के साथ एक eye shadow complete look, makeup look के साथ आई। तो होपफुली आपको अच्छा लगेगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much. इसी तरह के आर्ट पीसेस के लिए मेरे साथ बने रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। टेक केयर, टाटा, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।